Hello everyone, this is Lavi Chaudhary, home tutor academy में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। अभी तक हमने टू क्लासेस कर चुके हैं ग्रामर सीरीज़ की और आज इसकी थर्ड क्लास है। फर्स्ट क्लास में हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट tense को पूरा अच्छे से समझा था और सेकंड क्लास में हमने प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस tense को बहुत ही अच्छे से डिटेल में समझा था। आज ग्रामर सीरीज़ की थर्ड क्लास है जहाँ पर हम प्रेजेंट का थर्ड सब टाइप्स यानी कि present perfect tense पढ़ने वाले हैं। तो अगर आपने अभी तक ग्रामर सीरीज़ की दो क्लासेस नहीं देखी है तो प्लीज़ पहले आप उनको ज़रूर देखें। अगर आपने उन क्लासेस को मिस कर दिया है तो आगे की क्लासेस आपको कम समझ आएगी। तो फ्रेंड प्लीज़ पहले आप उन दो वीडियोस को अच्छे से कवर कर लीजिए, आगे की वीडियो तभी देखना। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। क्या पढ़ने वाले हैं आज हम? Present perfect tense. क्या पढ़ने वाले हैं? Present perfect tense. Perfect का मतलब क्या होता है? कोई भी काम जो हो चुका है। अब ये यहाँ पर present perfect tense है तो जो वर्तमान में काम हो चुका है, जो वर्तमान में काम हो चुका है उसी को हम present perfect tense बोलते हैं। अगर यहाँ पर पास्ट होता तो हम बोलते हो चुका था। अब यहाँ पर प्रेजेंट है तो हम बोल रहे हैं हो चुका है। फ्रेंड्स इसकी पहचान देख लेते हैं हम। पहचान क्या है? वाक्य के अंत में या है, ये है, भी है, चुका है, चुकी है, चुके है आदि शब्द आते हैं। वाक्य के अंत में क्या आता है? या है, ये है, भी है, चुका है, चुकी है, चुके है आदि शब्द आते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम इसका आगे का देख लेते हैं। एफर्मेटिव सेंटेंस क्या समझने वाले हैं? एफर्मेटिव सेंटेंस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एफर्मेटिव सेंटेंस। सबसे पहले अब हम देखते हैं इसका स्ट्रक्चर की सेंटेंस बनता कैसे है। सबसे पहले हमेशा सेंटेंस बनाने के लिए हमें किसका use करना होता है? सबसे पहले सब्जेक्ट का। तो सबसे पहले किसका use करना है हमें? सब्जेक्ट का। Then after has या have, then after verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अब हमें देखना है हैज़ और हैव का क्या use है। तो सबसे पहले हम इसको जानने के लिए पॉइंट वन समझते हैं। आई, वी, यू, दे तथा प्लूरल नाउन मतलब बहुवचन के साथ हमेशा हैव का use किया जाता है। किसके साथ किया जाता है? आई, वी, यू, दे तथा प्लूरल नाउन के साथ हैव का use किया जाता है। सेकंड पॉइंट है हमारा ही, she, it या किसी भी व्यक्ति का नाम तथा सिंगुलर नाउन यानी कि एक वचन के साथ हैज़ का use किया जाता है। हमेशा ध्यान रखना हैज़ का use कहाँ पर किया जाता है? सिंगुलर नाउन के साथ। और हैव का use कहाँ पर किया जाता है? प्लूरल नाउन के साथ। ओके फ्रेंड्स, चलिए फ्रेंड्स, अब हम एफर्मेटिव सेंटेंस का एक एग्जांपल देख लेते हैं। क्या सेंटेंस है हमारा? मैं अपना पार्ट याद कर चुका हूँ। तो इस सेंटेंस में सबसे पहले हमें देखना है सब्जेक्ट क्या है। सब्जेक्ट है मैं, और मैं की इंग्लिश क्या होती है? आई। अब हमें सब्जेक्ट देखना है सिंगुलर है या प्लूरल है। तो आई कैसा सब्जेक्ट है हमारा? प्लूरल। और प्लूरल के साथ क्या बताया था मैंने, क्या आएगा? हैव. तो क्या लगाएंगे हम? I have. Helping verb आ गई। हेल्पिंग वर्ब के बाद हमें देखनी है क्रिया। क्रिया क्या हो रही है इसमें? याद करने की। याद करने को क्या कहते हैं हम? लर्न। मैंने आपको बताया था present perfect tense में थर्ड फॉर्म का use करते हैं, तो लर्न की थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी? लर्नड। अब हमें इसमें देखना ऑब्जेक्ट। मैं क्या याद कर रहा हूँ? अपना पार्ट। क्या याद कर रहा हूँ? अपना पार्ट। तो आई बाहर है, तो आई के लिए अपने की क्या आ जाएगी? माई। तो I have learned my lesson. क्या बन गया ये? I have learned my lesson. तो ये सेंटेंस क्लियर हो गया हमारा। ये फ्रेंड्स, अब हम नेगेटिव सेंटेंस को थोड़ा सा समझ लेते हैं। नेगेटिव सेंटेंस कैसे बनते हैं, इसका स्ट्रक्चर क्या है। पहले सब्जेक्ट आएगा, then after has have, जो कि हमने हैज़ हैव का use समझ लिया है। हैज़ का use सिंगुलर नाउन के साथ और हैव का use प्लूरल नाउन के साथ। ये हमारा हेल्पिंग वर्ब की तरह use हो रहा है यहाँ पर। और नेगेटिव सेंटेंस में नॉट का use कहाँ पर होता है? हेल्पिंग वर्ब के तुरंत बाद नॉट का use होता है। फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अब हम इसको भी एक एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। चलिए कोई एग्जाम्पल ले लेते हैं हम। फ्रेंड्स, हमारा एग्जाम्पल आ गया है, वह गीत नहीं गा चुकी है। तो सबसे पहले हमें सब्जेक्ट देखना है और सब्जेक्ट हमारा है इसमें वह, बट वह तो लड़के के लिए भी आ सकता है और लड़की के लिए भी आ सकता है। तो सेंटेंस को पढ़िए और समझिए उसमें किसकी बात हो रही है। वह गीत नहीं गा चुकी है, तो किसकी बात हो रही है? लड़की की। और लड़की के लिए वह की इंग्लिश क्या होती है? शी। अगर यहाँ पे लड़के की बात होती तो यहाँ पर ही आ जाता, तो शी। अब सी हमारा सिंगुलर है या प्लूरल सब्जेक्ट है, तो ये कैसा सब्जेक्ट है हमारा? सिंगुलर। और सिंगुलर के लिए किसका use होता है? हैज़ का। तो सी हैज़। अब हमें हेल्पिंग वर्ब भी मिल गई, सब्जेक्ट भी मिल गया। हेल्पिंग वर्ब के तुरंत बाद अगर निगेटिव सेंटेंस है तो किसका use करेंगे हम? नॉट का। तो नहीं की इंग्लिश क्या आ जाएगी? नॉट। तो she has not, she has not, क्रिया क्या हो रही है? गाने की। और गाने की इंग्लिश क्या होती है? सिंग। और सिंग की थर्ड फॉर्म क्या होती है? संग। तो क्या बन गया ये? शी हैज़ not संग। क्या नहीं गाती है? गीत। तो संग आ song. क्या बन गया ये? She has not sung a song. Friends, हमने अफर्मेटिव समझ लिया है, नेगेटिव समझ लिया है, अब हम इंट्रोगेटिव को समझेंगे अच्छे से। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए इंट्रोगेटिव समझ लेते हैं। इंट्रोगेटिव का स्ट्रक्चर कैसा है? हैज़ है वो, मतलब जो हमारी हेल्पिंग वर्ब होती है वो हमेशा बाहर निकालनी होती है। Then after is subject use होता है, फिर वर्ब की third form plus object and plus question mark. ये किसका स्ट्रक्चर है? Present perfect tense के इंट्रोगेटिव सेंटेंस का। याद रखना अच्छे से। अब हम इसको भी एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। फ्रेंड्स, हमारा एग्जाम्पल है इंट्रोगेटिव का, क्या माताजी खाना बना चुकी है। जब भी हमें इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाना हो सबसे पहले हमें क्या देखना होता है? सब्जेक्ट। तो हमारा सब्जेक्ट क्या है यहाँ पर? माताजी, मतलब मदर। तो हमें सब्जेक्ट मिल गया है। अब हमें देखना है ये सिंगुलर है या प्लूरल है। तो कैसा सब्जेक्ट है ये? सिंगुलर। तो सिंगुलर के अकॉर्डिंग ही क्या की इंग्लिश यहाँ पे क्या जाएगी? हैज़। हैज़ मदर, उसके then after उसके बाद आएगी हमारी क्रिया। क्रिया क्या हो रही है? बनाने की, और बनाने को क्या कहते हैं हम? कुक। हमेशा present perfect tense में वर्ब की थर्ड फॉर्म का use होता है। तो हमें क्रिया तो मिल गई कुक, तो इसको कुक की थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी? कुकड। तो हैज़ मदर कुकड, क्या बना चुकी है माता जी? खाना। तो has mother cooked the food, question mark. तो सेंटेंस बन गया हमारा has mother cooked the food. ये बन गया हमारा इंट्रोगेटिव सेंटेंस। नेक्स्ट कुछ एग्जाम्पल्स और देख लेते हैं। तुमने झूठ बोला है, तो ये अफर्मेटिव सेंटेंस का एक एग्जाम्पल है। तो इसमें हमें सबसे पहले क्या देखना है? सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या है हमारा इसमें? तुमने। तो तुमने की इंग्लिश क्या हो जाएगी? यू। और यू हमारा सिंगुलर है या प्लूरल है? तो ये कैसा सब्जेक्ट है हमारा? प्लूरल। और प्लूरल के साथ हमेशा हैव का use होता है, तो क्या बन जाएगा? You have. क्रिया क्या हो रही है इसमें? बोलने की, और बोलने की इंग्लिश होती है हमारी टेल, बट हमें यहाँ पे टेल की थर्ड फॉर्म लेनी है, तो थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी? टोल्ड। टेल की थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी? टोल्ड। तो you have told, तुमने क्या बोला है? तो ऑब्जेक्ट निकल के आ गया झूठ, तो क्या हो जाएगा? अ लाई। वन मिनट। तो you have told a lie. तो क्या बन गया ये हमारा? You have told a lie. Sentence complete हो गया हमारा। हमें सब्जेक्ट मिला था यहाँ पर तुमने, मतलब यू, और यू कैसा सब्जेक्ट है हमारा? प्लूरल। प्लूरल के साथ हमने क्या use कर दिया? हेल्पिंग वर्ब have. तो you have, क्रिया क्या मिली हमें यहाँ पे? टेल, और टेल की थर्ड फॉर्म क्या होती है? टोल्ड। टोल्ड ऑब्जेक्ट क्या मिला? झूठ, तो told a lie. You have told a lie. Example है हमारा, राम आज स्कूल नहीं गया है। इसमें हमें सबसे पहले क्या देखना है? सब्जेक्ट। सब्जेक्ट कौन सा है हमारा? राम। तो सब्जेक्ट हमें मिल गया राम। अब हमें सब्जेक्ट तो मिल गया, अब हमें ये देखना है सिंगुलर है या प्लूरल है। तो सब्जेक्ट कैसा है राम हमारा? सिंगुलर। और सिंगुलर के लिए कौन सी हेल्पिंग वर्ब use होता है? Present perfect tense में हैज़ का। तो राम हैज़, अब हमें इसमें नॉट भी लगाना है क्योंकि इसमें नहीं भी दिया हुआ है। तो हेल्पिंग वर्ब के तुरंत बाद मैंने आपको बताया नॉट आएगा। तो हेल्पिंग वर्ब क्या आती है हमारी? हैज़। राम हैज़ नॉट, अब क्रिया क्या हो रही है इसमें? जाने की, मतलब गया। तो जाने की क्रिया क्या होती है? गो। गो की थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी? Present perfect tense में हम थर्ड फॉर्म का use करते हैं तो क्या हो जाएगी? Gone. Ram has not gone to, कहाँ पर नहीं गया है वो? स्कूल नहीं गया है, तो ऑब्जेक्ट निकल गया हमारा। Ram has not gone to school, कब नहीं गया है? अगर टाइमिंग है तो टाइमिंग हमेशा एंड में आता है, तो कब नहीं गया है? आज। तो Ram has not gone to school today. तो जो भी टाइमिंग है वो एंड में ही आता है। तो सेंटेंस complete हो गया, Ram has not gone to school today. तो ये सेंटेंस हमारा complete हो गया। तो फ्रेंड्स, आज हमने कवर किया है present perfect tense. अगर आपने अभी तक ग्रामर सीरीज़ की दो क्लासेस नहीं देखी तो प्लीज़ सबसे पहले आप उनको देखिए, then after आप आज की क्लास कवर करेंगे। ओके फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।